हेलो बच्चों, नमस्ते बच्चों। तो जो कि class 2 का इंग्लिश का बुक है, हम लोग जो फर्स्ट चैप्टर था थैंक यू गॉड पिछले लेक्चर में हम लोग ने पढ़ लिया है। अगर वो नहीं देखे बच्चों तो आप लोग जो यूट्यूब पर आपका ये फर्स्ट चैप्टर का लेक्चर उपलब्ध है तो वहाँ से आप लोग देख सकते हैं। अब हम लोग सेकेंड चैप्टर जो कि स्मार्ट मदर हाउस पढ़ने जा रहे हैं, mouse sorry the smart mother mouse. यहाँ माउस यानी जो कंप्यूटर वाला माउस नहीं है बच्चों, यहाँ पे चूहा है, चूहा की यूज हुआ है। तो minorstudy में आप लोग का बहुत बहुत स्वागत है। इसी तरह से लाइक सब्सक्राइब और शेयर करते रहें और बेल आइकन बटन दबाना ना भूले बच्चों। तो आगे हम लोग काम की बात करते हैं जो कि class 2 का chapter 2 the smart mother house हम लोग मदर माउस हम लोग पढ़ने जा रहे हैं। तो द यानी होता है स्मार्ट यानी जो खूबसूरत या चालाक बोल दे, चालाक जो हमारे माता है माउस की माता श्री है वो, इसके बारे में हम लोग पढ़ेंगे वो क्या करती है। माउस की जो माता श्री है वो बहुत ही चालाक है, वो क्या करती है उसके बारे में। तो यहाँ लिखा हुआ है वंस यानी एक समय की बात है, बहुत पहले की बात है, यानी वंस एक समय की बात है, अपॉन अ टाइम एक समय की बात है बच्चों, जब एक समय था देर वाज अ बेबी, हम लोग के घर में या वहाँ पे एक बेबी यानी नन्हा सा जो चूहिया है, चूहा है वो था। और ही लिव्ड वो रहती थी विथ हिज मदर, वो अपने माता श्री के साथ रहती थी। इन किसमें, एक होल में, जो चूहा है वो बिल्ली में ही रहती है। और this hole was in cupboard of kitchen, जो कि ये होल कहाँ था, जो कि कि-, किचन में एक कपबोर्ड था, उसके नीचे यहाँ लिखा, यहाँ शो हुआ है, उसके नीचे एक कपबोर्ड था, उसमें एक होल था, उसी में चूहिया रहती थी, चूहा रहती थी। There was a lot of food to eat in cupboard, और कपबोर्ड में यहाँ देख रहे हैं ये कपबोर्ड में, अ, होल था, उसी में चूहिया रहती थी। और यहाँ पे बहुत सारा भोजन रखा हुआ है। तो यहाँ लिखा हुआ है there, there was a lot यानी बहुत सारा जो कि भोजन वो खाते थे कपबोर्ड में रहकर। There was a lot of food in cupboard, जो कपबोर्ड में बहुत सारा भोजन था तो उसमें रहकर वो खाती थी। They did not have to move out for anything, और वो किसी चीज़ के लिए बाहर नहीं जाती थी क्योंकि उसका, उनका जो खाना था वो तो उप-, आसानी से मिल जाता था, इसलिए वो कपबोर्ड में ही रहते थे। They did not have move out for, और उसके लिए किसी चीज़ के लिए बाहर नहीं जाना पड़ता था क्योंकि उनका जो भोजन है वो तो कपबोर्ड में मिल ही जाता था। They did not move for anything, for, uh, for anything, वो बाहर किसी चीज़ के लिए नहीं आती थी। Both the mother and the baby were very happy, और वो अपने माता श्री और उसका जो माता श्री का जो बच्चा था, जो चूहिया थी, उनकी जो बे-, अ, बच्चा था चूहा, वो दोनों बहुत ही खुशहाली से अपना जीवन या खुशी से रहते थे। The baby mouse grew up a little, जो कि उसका जो चूहिया श्री, अ, चूहिया की जो, अ, माता श्री की जो चूहिया है यानी चूहा हो गया, चूहा को जो छोटा बच्चा वो थोड़ा बड़ा हो गया था। He now wanted to see the outside world, और वो जो चूहिया की जो बच्चा थी वो थोड़ी बड़ी हो गई थी। अब वो चाहते थे कि हम लोग कुछ जो आउटसाइड यानी बाहर जाकर जो दुनिया है उनके, उनको देखे। तो he asked his mother to come with him, और वो अपने माता श्री से पूछते कि हम भी आपके साथ चले बाहर की दुनिया देखने के लिए, बाहर जाना चाहती है। Just as they came out of their hole one day, और एक दिन अचानक यानी जस्ट एक समय के लिए यानी अपने जो बिल से अपने घर से निकलती है चूहा और उसकी माता श्री, चूहिया की माता श्री और चूहा, चूहा दे स ह्यूज कैट, वो देखती है बहुत ही एक बड़ी ह्यूज यानी बड़ा सा एक बिल्ली है। It it licked its lips, जो बिल्ली है वो उसके ऊपर लिक यानी चाटना होता है, उसके जो लिप्स है उसको चाटने लगता है जो चूहा, सॉरी जो कैट है वो। It it waited to pounce, और वो जो है जो बिल्ली है <coughs> सॉरी बच्चों, जो बिल्ली है वे वेट कर रही है यानी वेटेड यानी घुर घुर घुर्रा रही है, यानी अपने चू जो बिल्ली है वो चूहिया को देखकर घुर्रा रही है और वो झपटना चाहती है, पाँव पाउंस यानी झपटा मारना, वो झपना झपटा मारना चाहती है और वेट कर रही है झपटा मारने के, और प्योर यानी घूरना, वो जो बिल्ली है वो चूहा को देखकर घूर रही है और उसको जो घूर कर देख रही है कि कब समय आए कि हम उसको झपटा मारे। दी झपटा मार कर नहीं पकड़ना हो गया। The baby mouse was frightened, जो चूहा की चूहा की जो छोटी बच्ची है वो डर गई। दी बेबी यानी जो छोटा चूहा है वो डर गई, फ्राइटेंड यानी डरना। He held his mother tail tightly, और वो जो चू जो चूहा है, चूहा की जो बच्ची है वो अपने माँ बहुत ही डर गई और वो अपने माँ को जो पूछे उसको अपने टाइटली यानी बहुत ही जकड़ कर अच्छे से टाइटली पकड़ ली है और वह बोल रही है mother what should we do. और जो चूहिया है यानी चूहा की जो बच्ची है वो बोल रही है कि माता श्री अब हम क्या करेंगे, what should we, हम लोग को क्या करना चाहिए। दी मदर माउस स्टॉप्ड, जो मदर की जो चूहा है वो रुक जाती है। She thought of a plan, और वह जो चू जो चूहा है वो जो चूहा माता श्री है वो कुछ देर के लिए रुक जाती है और वो एक प्लान बना बनाती है, सोचने लगती है। And stared into the eye of cat, और वो अपने जो बिल्ली है उसके जो आँख से आँख नज़र से नज़र मिलाने लगती है और उसको घूरने लगती है जो कि कैट की आँख में। She was not scared at all, जो चूहिया है वो बिल्ली से डरती नहीं है। स्केर्ड यानी डरना, वो एकदम निडर होकर उसके आँख से आँख चूहा चू चूहिया जो बिल्ली से निडर होकर आँख से आँख मिला रही है और वो डरती नहीं है। शी ओपन हर माउथ, और वो अपने मुंह खोलती है। And took their deep breath, जो चूहिया है वो अपने मुंह खोलती है और एक बहुत सी बड़ी सी लंबी सांस लेती है। डीप यानी लंबी, ब्रेथ यानी सांस लेना, सांस लेती है। Then with an angry look, और वो जो चूहिया है वो कैट पर यानी बिल्ली पर वो बड़ी एक ऊपर बहुत ही डीप यानी बड़ी सांस लेकर वो एकदम एंग्री होती है यानी एंग्री यानी हो गया नाराज़ होती है, गुस्सा होती है और सी और जो चूहिया है वो बिल्ली पर चिल्लाती है। उफ उफ जो कि साउंड है जो चूहा की वो निकालती है, उफ उफ बाव बाव बार्क बार्क, ये एक साउंड है। उफ उफ बाव बाव बार्क बार्क, ये चूहिया है वो निकालती है। The growling of mother mouse scared the cat, और जो ग्रोलिंग होता है जो यानी घुर घूरना और घुर्राकर जो चिल्लाना होता है, वो जो चूहिया की माता है वो घुर्राती है और तो उससे जो कैट है वो डर कर भाग जाती है। तो वो एकदम अपनी आँखों से घुर्रा कर जो आँखों से चिल्लाती है तो वो बिल्ली है वो डर जाती है और डर कर वो भाग जाती है। It ran अब as fast as it could, और वो जितनी जल्दी जो बिल्ली है वो यहाँ देख रहे हैं फिगर में आपको शो किया गया है, बाबो या चूहिया चिल्ला रही है और वो चिल्लाती है और गुर्रा कर जो तो जो बिल्ली है वो डर कर भाग जाती है। It run जैसे वो बहुत ही जल्दी भाग जाती है। और the baby mouse saw the cat running away, और जो जो बेबी बेबी माउस है वो एकदम माउस है जो चूहिया की जो बच्ची है वो कैट यानी रन रनिंग अवे को देखकर बहुत ही खुशी हो जाती है। तो यहाँ लिखा है the baby mouse saw the cat running away, जो कि चूहिया की छोटी बच्ची है वो बिल्ली को डर कर भागते हुए देखती है। सो और वह एकदम खुशी से नाचने लगते हैं। ही क्लेम्ड विथ जॉय, और वह जो यहाँ पे क्लेम्ड यानी हो गया बच्चों कहा, जो कि वो एकदम खुशी से अपने माँ से बात करते और कहती है वाओ, यानी वाओ यानी आश्चर्य, अचानक आश्चर्य हो गया कि वाओ आश्चर्य, एक्सक्लेमेशन ये मार्क है, ग्रामर में हम लोग पढ़ेंगे। मदर माता that was un unbelievable, यानी जो चूहिया की बच्ची है वो अपने माता को बोलती है माता श्री एकदम अन आश्चर्यचकित यानी अविश्वसनीय बात है। ही क्लैप्ड his hands, और जो वो बच्ची है जो बिल्ली है वो ताली बजा रही है और एकदम खुशी से नाच रही है और डांस कर रही है। तो यहाँ हो गया। और how did you manage to do it, और वो जो बच्ची है बिल्ली की वो बोल रहे हैं कि आप ये कैसे मैनेज किया। The baby mouse asked with a surprise, और जो बिल्ली की बच्ची है वो बोल रही है एकदम सरप्राइज होकर आश्चर्य से बोल रही है, आश्चर्य से पूछ रही है कि यू सी माई चाइल्ड, जो कि तुम मेरी बच्ची तुमने देखा। It is good to use a second language in such condition, यानी जो माता श्री है बिल्ली की वो बोल रही है अपने बच्ची से कि इस समय जब भी कोई तकलीफ या दर्द हो उस समय जैसा सिचुएशन हो उस उसी तरह से हम लोग को अपना माहौल बनाना चाहिए। तो यहाँ यू सी माई यानी अपने बच्चे को बोले तुम मेरी बच्ची तुम देखी, जो कि always good to use a second language, जो कि हम लोग को जो कि सेकेंड यानी दूसरा जो लैंग्वेज होता है वो भी यूज करना चाहिए, जैसा कंडीशन हो उस तरह के हम लोग को जैसा कंडीशन हो जैसा जो काया या धारा हो या जैसा समय हो उस तरह से हम लोग को अपना लैंग्वेज यूज करना चाहिए। प्राउडली यानी Said said the mother mouse, और जो जो माता श्री की है वो एकदम अपने गर्व से बोल रही है, प्राउडली यानी गर्व हो गया, गर्व से ये बात बोले कि हम लोग को सेकेंड लैंग्वेज जब जैसा सिचुएशन हो उसी सिचुएशन के अनुसार हम लोग को जो अपना जो काम या जो बोलते हैं वो जो जैसा कंडीशन हो उसी कंडी उसी कंडीशन की तरह हम लोग को ढालना चाहिए। तो इस कंडीशन से ये सॉरी बच्चों, इस जो स्टोरी से हम लोग को क्या शिक्षा मिला कि हम लोग को जैसा कंडीशन हो, हम लोग को कभी भी कोई भी परेशानी हो उसमें डरना नहीं चाहिए। जैसा सिचुएशन हो उसी सिचुएशन की तरह हम लोग को उसी में ढालना, और जो सिचुएशन हो प्रॉब्लम हो उसी को हम लोग जो कि एक नहीं दूसरे लैंग्वेज या किसी तरह से हम लोग को जैसा सिचुएशन हो कंडीशन हो उसे हम लोग को फाइट करना चाहिए। और यहाँ पे जो वर्ड मीनिंग है आप लोग देख सकते हैं बच्चों, और ये वर्ड मीनिंग हम लोग जो सेकेंड चैप्टर वो पढ़ लिया। अब हम लोग अगले लेक्चर में बच्चों जो कि अगला चैप्टर हो गया, और इसका मैं अलग से एक जो क्वेश्चन आंसर का एक जो लेक्चर है वो बना दूंगा बच्चों, जो कि थर्ड द गोल्डन टेम्पल अगले लेक्चर अगले लेक्चर में हम लोग जो थर्ड चैप्टर पढ़ेंगे। तो अभी के लिए इतना ही बच्चों, नमस्ते। आप लोग को ये पढ़ कर आना है और जो क्वेश्चन बने वो बनाना है, और नहीं बने तो आप कमेंट करके नीचे लिख सकते हैं, मैं एक अलग सा लेक्चर बना दूंगा। तो अभी के लिए इतना ही बच्चों, नमस्ते बच्चों। फिर से हम लोग अगले लेक्चर में जो कि थर्ड चैप्टर है उसके बारे में बात करेंगे, तो दी गोल्डन टेम्पल के बारे में। तो अभी के लिए इतना बच्चों, नमस्ते बच्चों। और minorstudy में आप लोग का बहुत बहुत स्वागत है बच्चों। इसी तरह से लाइक सब्सक्राइब और शेयर करते रहें और इसी तरह से प्यार देते रहें। इसी तरह से मैं भी आपको आगे का लेक्चर प्रोवाइड करता रहूँगा। तो और जो bell icon button है वो दबाना ना भूले बच्चों। तो अभी के लिए इतना ही बच्चों, नमस्ते बच्चों।